हेलो फ्रेंड्स, welcome again. मैं हूं शुभम और आज हम बनाएंगे स्टफ्ड मूली के पराठे। बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताऊंगी और साथ ही कुछ टिप्स भी दूंगी जिससे कि आपके पराठे बेलते वक्त या स्टफ़ करते वक्त फटेंगे नहीं। साथ ही पराठे ठंडे होने के बाद भी बहुत ही सॉफ्ट रहेंगे। और अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा और कर लीजिएगा मेरे चैनल को सब्सक्राइब इसी तरह की और भी यमी यमी रेसिपीज़ और डीआईवाई वीडियोज़ देखने के लिए। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं स्टफ्ड मूली के पराठे।
अब हम mooli ka paratha बना रहे हैं तो हमें उसके लिए चाहिए मूली। मूली ले लीजिए, उसको अच्छे से धो के साफ़ कर लीजिए। उसके बाद इसके स्किन को हटा के किसी फूड प्रोसेसर या फिर मैनुअली किसी ग्रेटर से ग्रेट कर लीजिए। उसके बाद ग्रेट किए हुए मूली में से सारा पानी हम निकालेंगे, या तो हाथ से प्रेस करके या फिर किसी कपड़े में लपेट के। तो यहाँ पे देखिए मैंने ऑलरेडी लगभग तीन पाउंड एक किलो से थोड़ा सा ज़्यादा मूली मैंने लिया था जिसको ग्रेट किया हुआ है। और, और ग्रेट करने के बाद ये देखिए पानी मैंने इसमें से निकाल लिया था। उसके बाद वापस से मूली में मैंने थोड़ा सा नमक डाला ताकि इसमें और भी जो भी पानी है वो भी अच्छे से रिलीज़ हो जाए। और वापस से अभी मैं आपके सामने इसको प्रेस करके इसका पानी निकाल के दिखाती हूँ। लगभग बीस मिनट तक मैंने नमक डाल के छोड़ा था। अभी देखिए मैं इस तरह से हाथ में प्रेस करूँगी तो कितना सारा पानी और भी निकल रहा है इसमें से। तो टिप नंबर वन ये है कि मूली में से अच्छे से पानी निकल जाना चाहिए, बिल्कुल गीला नहीं होना चाहिए, तो आपके पराठे स्टफ़ करते वक्त या बेलते वक्त नहीं फटेंगे। तो इसी तरह से ये जो ग्रेटेड मूली है इसमें से सारा पानी हम निकाल लेंगे। तो ये देखिए अब ये बिल्कुल परफेक्ट है स्टफिंग के लिए। सारा एक्स्ट्रा पानी जो इसमें था वो निकल चुका है। इसी तरीके से ये जो बाकी ग्रेटेड मूली है इसका भी हम पानी निकाल लेंगे। इस तरीके से पानी निकालते वक्त एक चीज़ का ध्यान ज़रूर रखिएगा कि आपके हाथ बिल्कुल अच्छे से क्लीन हो, साफ़ हो। दूसरा पानी निकालने के लिए तरीका ये है कि आप किसी साफ़ सूती के कपड़े में या मसलिन के कपड़े में इन ग्रेटेड मूली को डालें और पोटली बना के प्रेस करके भी आप पानी निकाल सकते हैं। तो इसी प्रोसेस से ये देखिए यहाँ पे मैंने सारे ग्रेटेड मूली में से एक्सेस पानी जो भी था वो निकाल लिया है। और अब इसमें हम बस मसालों को मिक्स करेंगे और ये स्टफिंग के लिए हमारा मूली रेडी हो जाएगा। और ये देखिए इतना पानी इसमें से निकला है, लेकिन इस पानी को हम फेंकेंगे नहीं क्योंकि इसमें बहुत सारा न्यूट्रिशन तो है ही, साथ ही बहुत सारा टेस्ट भी है। तो हम जो paratha बनाने के लिए आटा गूँथेंगे वो हम नॉर्मल पानी से नहीं बल्कि इस मूली के पानी से गूँथेंगे। तो सबसे पहले अब हम चलिए स्टफिंग रेडी कर लेते हैं। उसके लिए जो मूली है इसको फिर से थोड़ा क्रम्बल कर लीजिए और इसमें अब हम सारे मसाले मिलाएंगे। सबसे पहले आधी छोटी चम्मच अजवाइन डाल रही हूँ। ये टेस्ट तो बढ़ाएगा ही, साथ ही ये डाइजेशन के लिए भी बहुत अच्छा होता है। उसके बाद ये एक छोटी चम्मच हम इसमें धनिया पाउडर डालेंगे, आधी छोटी चम्मच जीरा पाउडर डालेंगे, एक चौथाई छोटी चम्मच आमचूर पाउडर डालेंगे और नमक स्वाद के अनुसार डाल लीजिए। नमक हमने थोड़ा सा मूली में से जब पानी निकालना था तो उस वक्त भी डाला था, इसलिए नमक ध्यान से डालिएगा। आप चाहें तो नमक डालने के पहले थोड़ा टेस्ट कर लीजिए कि स्टफिंग में नमक ज़्यादा ना हो जाए।
और फिर एक बड़े चम्मच ग्रेटेड अदरक डालेंगे इसमें, बहुत अच्छा टेस्ट आता है अदरक से, ज़रूर डालिएगा। उसके बाद हम इसमें डालेंगे बारीक कटा हुआ ताज़ा हरा धनिया, इससे भी बहुत अच्छा टेस्ट आता है, इसे भी डालना मत भूलिएगा। और उसके बाद बस इन मसालों को अच्छे से कर लीजिए मिक्स और आपकी स्टफिंग हो गई रेडी। उसके बाद इस स्टफिंग को थोड़ी देर ऐसे ही 15-20 मिनट ढक के छोड़ दीजिए ताकि सारे मसालों का टेस्ट एकदम अच्छे से मिक्स हो जाए। और अब हम आटा लगा के रेडी कर लेते हैं। उसके लिए आटे में डालिए थोड़ा सा नमक स्वाद के अनुसार। नमक डालते वक्त ध्यान रखिएगा कि जिस मूली के पानी से अभी हम आटा गूँथेंगे उसमें भी थोड़ा नमक होगा। आधी छोटी चम्मच अजवाइन डालेंगे और एक बड़े चम्मच तेल डालेंगे, इससे पराठे थोड़े सॉफ्ट बनेंगे। और उसके बाद ये जो मूली का पानी है इससे हम आटा लगा के रेडी कर लेते हैं। तो ये देखिए आटा यहाँ पे हमारा गूँथ के रेडी है। अब इसको ढक के 10 मिनट के लिए छोड़ दीजिए, फिर हम इससे पराठे स्टफ़ करके बनाएंगे। और आटा गूँथते हुए मैंने वीडियो में नहीं दिखाया क्योंकि ये वीडियो काफ़ी लंबा हो रहा था। वैसे अगर आपको आटा गूँथने का पूरा प्रोसेस देखना है तो यहाँ देखिए ऊपर में एक लिंक आ रहा है, इसको प्रेस कीजिए। इसमें पूरा डिटेल वीडियो है कि आप सॉफ्ट रोटी बनाने के लिए आटा कैसे गूँथिए। सेम प्रोसेस से हम पराठों के लिए भी आटा गूँथते हैं। तो चलिए अब पराठों की स्टफिंग कर लेते हैं। उसके लिए ये देखिए यहाँ पे मैंने ये जो मूली का स्टफिंग तैयार किया था उसे दस इक्वल पोर्शन में डिवाइड कर लिया है। इससे बड़े बड़े दस पराठे बन जाएंगे। तो आटे का एक छोटा सा पोर्शन इस तरह से लीजिए और उसे हाथ में इस तरह से गोल कर लीजिए और उसके बाद थोड़ा सा सूखा आटा इसमें लगा देंगे और उसके बाद थोड़ा सा बेल लेंगे। उसके बाद इसमें हम स्टफिंग करेंगे। तो इतना सा बेल लिया, उसके बाद इस तरीके से एक हाथ पे कैविटी बना के उसमें इसको रख लीजिए और उसके बाद इसमें थोड़ी सी स्टफिंग इसमें डाल के इसके सारे एजेस को इस तरीके से एक साथ कर लीजिए और इसको सील बंद अच्छे से हाथ से प्रेशर डालते हुए कर दीजिए और फिर इसको वापस से गोल कर लेंगे। बिल्कुल चिकना कर लेना है ताकि कहीं से भी कोई दरार ना रहे, वरना वहाँ से फिर स्टफिंग निकल आएगी। उसके बाद इस तरीके से दोनों अंगूठे से दबाते हुए इसको थोड़ा सा फैला लेंगे। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है। और ये देखिए उसके बाद मैं किस तरीके से हथेली से और उंगलियों के प्रेशर से इसको थोड़ा सा और फैला रही हूँ ताकि कहीं भी एयर ना रहे और स्टफिंग जो है चारों तरफ बराबर फैले। उसके बाद इसको बिल्कुल हल्के हाथों से बेलन की सहायता से बेल लीजिए। बिल्कुल ज़्यादा प्रेशर मत डालिएगा वरना पराठे फट जाएंगे बेलते वक्त। उसके बाद मीडियम हाई हीट पे तवे को गर्म करिए और फिर paratha डाल दीजिए। और जब paratha एक साइड से थोड़ा पक जाए तो इसको पलट दीजिए और उसके बाद फिर इसमें बटर लगा दीजिए। ये भी एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट टिप है कि paratha बनाते वक्त घी या तेल की बजाय अगर पराठे बटर से बनाएंगे तो पराठे ज़्यादा सॉफ्ट बनेंगे और ज़्यादा देर तक सॉफ्ट रहेंगे। और दोनों तरफ अच्छे ब्राउन स्पॉट आने तक पराठों को पका लीजिए। और ये हो गए आपके गर्मा गर्म स्वादिष्ट मूली के पराठे बनके तैयार। इसे गर्मा गर्म परोसिए आप अपनी मनपसंद चटनी, रायते या अचार के साथ या फिर ताज़ी दही के साथ भी ये पराठे बहुत अच्छे लगते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आपके पराठे ज़्यादा देर तक गर्म रहे तो पराठे बनते के साथ इन्हें एल्यूमिनियम फॉइल में लपेट दीजिए और फिर कैसरोल में रख दीजिए। पराठे काफ़ी देर तक गर्म रहेंगे।
आज के लिए बस इतना ही। अगर रेसिपी पसंद आई हो तो इसे लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। मैं मिलती हूँ आपसे अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।